पत्चिस याप्री घायल पन्ना जिले की यातायात वेवस्था इसकदर चर्मराई हुई है कि आए दिन नए सड़क हाथ से सुनने को मिले हैं ऐसा ही एक हाथसा आज NH39 सड़क के भैरव टेक की घाटी पर पेश आया है जहां दो बस क्रॉसिंग लेने में आपस में टकरा गई पर बसों में सवार यात्री गंभी रूप से घायल हो गए है दोनों बसे आमने सामने से टकराई है जो एक सतना से आ रही थी दूसरी छतरपूर से जो आपस में दोनों भिड़ गई जिसमें सवार यात्रियों में 25 यात्री घायल हो गए है जिनें 108 की मदद से जिला चिकेट साले पन्ना लाया गया जहां धायलों का इलाद जारी है एवं दो की हालत नाजुत बनी हुई है आपको बता दें कि एक माह के अंदर पन्ना में यह चोथी सड़क दुरगटना है एवं नगर के लोगों में चर्चा है कि एक ही समय चन्द मिंटों के अंतराल से परिवहन विभाग द्वारा बसों को पर anthropology के अबाव को बचाने के लिए एवं मोटी रकम कमाने के एवस में यात्रियों की जान जोखि में डाल रही है वाली बस को हमारी गाड़ी वाले ने महरा किया है तो यहां पंदा से जो जा रही थी बस वो तो सर की अपनी लाइन पर जा रही थी तो इसने आगे किया तो पाधर में बस यह महरा वाली है ती साइट में उसने उल्टी साइट से मोहरा गुगा इतने में आगे से घाटी से गई जसी देला लगाई बस तो इसमें लग भग दूनों बसों के आदमी घाय लगें और हमें तो पेखे नहीं कितना किसको लगा है गल्ती किसकी बांते हैं गल्ती को हमारे बस वा देंगी है क्योंकि जब आगे खाली जगह हो तो बस निकालना चाहिए जब सामने से बस आ रही तो क्यों उल्टी साइट में जा रहा है ओवर टेक कर तिंग जो आगे की बस से जो आगे लगी थी बस उसके मोहरा ती या इसने आगे से किडास हैंगे लेके भागा तो आगे से जब आ रही तो आपने सामने टकराई है आपने सामने में कुछ सुप दिल ड़ाई से क्या नाम है मेरा नाम हानांद कुमार पटे